हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का CTH EDUCATION में। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग थ्रू सी में आज का लेक्चर सेकंड है। प्रीवियस लेक्चर में हम लोग डिस्कस किए थे सॉफ्टवेयर के बारे में। एक्चुअल में यूनिट वन में आपको ये चार टॉपिक के बारे में डिस्कस करना है। सबसे पहला टॉपिक है आपका सॉफ्टवेयर, सेकंड है Programming Language, थर्ड है एल्गोरिथम एंड फोर्थ है फ्लो चार्ट। इसमें हम लोग फर्स्ट लेक्चर में सॉफ्टवेयर के बारे में डिटेल्स में डिस्कस कर चुके हैं और इस सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए, डेवलप करने के लिए आपके पास कोई ना कोई Programming Language का नॉलेज होना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग यही डिस्कस कर रहे हैं कि सॉफ्टवेयर के बनाने के लिए कौन-कौन से Programming Language होता है और Programming Language रियल में होता क्या है। अब इस Programming Language को सीखने के लिए जो आप रूल्स को पढ़ते हैं या उसके स्टेप बाय स्टेप रिप्रेजेंटेशन करते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, एल्गोरिथम। और इस एल्गोरिथम को बेहतर तरीके से समझने के लिए उसका पिक्चरियल रिप्रेजेंटेशन जब हम लोग कर देते हैं तो उसको कहा जाता है फ्लो चार्ट। तो आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे Programming Language को। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे एल्गोरिथम और इससे संबंधित कुछ प्रश्न को करेंगे, और लास्ट में हम लोग बात करेंगे फ्लो चार्ट और उससे संबंधित जो भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उससे संबंधित हम लोग प्रश्न को डिस्कस कर लेंगे और ये आपका यूनिट कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Programming Language के बारे में। Programming Language, हर किसी का अपना एक लैंग्वेज है। हम लोग भी किसी से कम्युनिकेट करते हैं तो हम लोग का अपना स्पेशल लैंग्वेज है। सामने वाला किस लैंग्वेज को जानता है उसी से अगर हम लोग कम्युनिकेट करेंगे तो कम्युनिकेशन पॉसिबल हो सकता है। यदि आप जो है ना फ्रेंच लैंग्वेज जानते हैं और हम हिंदी में बात कर रहे हैं तो आप समझ नहीं पाएंगे। हमें आपसे अगर कम्युनिकेशन करना है तो आपका लैंग्वेज हमें जानकारी होना चाहिए, अदरवाइज कम्युनिकेशन पॉसिबल नहीं हो, हो सकता है। ठीक उसी प्रकार से कंप्यूटर का भी अपना एक लैंग्वेज है जिसको हम लोग जीरो वन के नाम से जानते हैं, बाइनरी नंबर कहते हैं उसको, या डिजिटल नंबर के नाम से जानते हैं। अगर वो लैंग्वेज अगर हम लोग को नहीं आता है तो फिर हम लोग कंप्यूटर के थ्रू कम्युनिकेशन नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि लैंग्वेज क्या होता है। तो किसी से भी कम्युनिकेशन करने के लिए एक सेट ऑफ रूल्स होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं लैंग्वेज। अगर कंप्यूटर के लैंग्वेज की बात की जाए तो कंप्यूटर का लैंग्वेज होता है ना जीरो वन है। Programming Language को आप डिफाइन कर सकते हैं कि वैसा लैंग्वेज जिसके द्वारा आप कंप्यूटर से कम्युनिकेट कर सकते हैं, या वैसा लैंग्वेज जिसको आप इनपुट डिवाइस के थ्रू इंस्ट्रक्शन इनपुट कर सकते हैं कंप्यूटर में और कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देकर के किसी भी टास्क को परफॉर्म करवा सकते हैं, तो उसको कहते हैं हम लोग Programming Language.
सिंपल में कहें तो Programming Language कंप्यूटर से कम्युनिकेट करने का लैंग्वेज है। अब इस लैंग्वेज को तीन टाइप में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट लैंग्वेज आपका है लो लेवल लैंग्वेज, सेकंड है मिडिल लेवल लैंग्वेज और थर्ड है high level language. High level language ये तीन तरह का लैंग्वेज है और इन तीनों लैंग्वेज के थ्रू हम लोग कम्युनिकेशन कर पाते हैं कंप्यूटर के थ्रू, कंप्यूटर से। अब एक्चुअल में जो बेसिक लैंग्वेज लो लेवल है यही हमारा कंप्यूटर समझता है, सिर्फ जीरो वन जीरो वन ही हमारा कंप्यूटर समझता है और इसी से हम लोग कम्युनिकेशन कर पाते हैं। लेकिन ये लैंग्वेज हम लोग के लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट है लिखना, इसमें कोडिंग करना बहुत ही डिफ़िकल्ट है। हर नंबर का, हर अल्फ़ाबेट्स का या हर सिम्बॉल्स का हमारे पास आस्की कोड होना चाहिए, फिर उसको हम लोग जीरो वन में कन्वर्ट करेंगे और तब हम लोग लिख पाएंगे। ये काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन ये लैंग्वेज कंप्यूटर के लिए काफ़ी आसान होता है समझना, जीरो और वन, यानी कि कंप्यूटर का लैंग्वेज आपका जीरो और वन है। जबकि ये मिडिल लेवल लैंग्वेज है, ये कंप्यूटर के लिए भी समझना मुश्किल होता है और हम लोग को लिखना भी थोड़ा सा मुश्किल मुश्किल होता है। इसमें हम लोग निमोनिक्स कोड का यूज करते हैं, निमोनिक्स कोड, निमोनिक्स कोड, और इसमें हर सिंबल के लिए या हर ऑपरेटर्स के लिए एक अलग अलग कोड किया गया है। जैसे एडिशन के लिए ए डबल डी हम लोग यूज करेंगे, सब्ट्रैक्शन के लिए एस यू बी यूज करेंगे, मल्टीप्लिकेशन के एम यू एल यूज करेंगे। तो ये इसको हम लोग बोलते हैं निमोनिक्स कोड और ये हमारा है मिडिल लेवल लैंग्वेज। ये दोनों के लिए डिफ़िकल्ट है। और हाई लेवल लैंग्वेज हम लोग का लैंग्वेज है जिसको हम लोग काफ़ी आसानी से समझते हैं, लेकिन कंप्यूटर को समझना काफ़ी मुश्किल होता है। अब हम लोग ये जानते हैं कि हमारा कंप्यूटर सिर्फ जीरो वन जीरो वन ही समझता है, तो फिर इस लैंग्वेज से हम लोग कैसे कंप्यूटर से कम्युनिकेट कर पाते हैं? तो इसके लिए एक सॉफ्टवेयर बनाया गया है जो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल में कन्वर्ट कर देगा और हम लोग कम्युनिकेशन कर पाएंगे। मिडिल लेवल लैंग्वेज के लिए भी सॉफ्टवेयर बनाया गया है और उस सॉफ्टवेयर के थ्रू हम लोग लो लेवल में कन्वर्ट करते हैं मिडिल लेवल लैंग्वेज को और कंप्यूटर से आसानी से कम्युनिकेट कर पाते हैं। हम लोग जिस भाषा को समझते हैं वो जानते हैं हाई लेवल लैंग्वेज। इसमें बहुत सारे लैंग्वेज हैं, जैसे c language है, सी प्लस प्लस है, जावा है, विजुअल बेसिक है, पाइथन है। ये सभी लैंग्वेज आपका हाई लेवल लैंग्वेज है। अब हाई लेवल लैंग्वेज क्या है, लो लेवल लैंग्वेज क्या है और मिडिल लेवल लैंग्वेज क्या है, ये समझिए। देखिए ये जीरो वन इसको हम लोग बोलते हैं मशीन लैंग्वेज, मशीन लैंग्वेज, क्योंकि हमारा कंप्यूटर इसको आसानी से समझ लेता है इसलिए इसको बोलते हैं मशीन लेवल लैंग्वेज। इसको बोलते हैं मिडिल लेवल लैंग्वेज, इसको बोलते हैं हाई लेवल लैंग्वेज। ये आपका निमोनिक्स कोड का यूज करता है, ये सिर्फ जीरो वन का यूज करता है और ये जस्ट लाइक यानी कि आप कह सकते हैं similar to, similar to English alphabet, English alphabet.
अब इसको आप समझिए कि हाई लेवल लैंग्वेज में किस तरह का हम लोग लैंग्वेज करते हैं। तो आप ये कह रहे हैं ना, सिमिलर टू इंग्लिश अल्फ़ाबेट, आपके कीबोर्ड पे जितने भी सिम्बॉल्स हैं, जितने भी अल्फ़ाबेट हैं, नंबर हैं, ये सब हाई लेवल लैंग्वेज में यूज कर, यूज होते हैं और हम लोग इसको आसानी से समझ पाते हैं। कंप्यूटर उसे नहीं समझता है। तो कंप्यूटर को समझाने के लिए इन दोनों के बीच में एक सॉफ्टवेयर लगा हुआ है जिसका नाम है कंपाइलर और इंटरप्रेटर, जो हाई लेवल लैंग्वेज को बहुत ही ईजिली लो लेवल में कन्वर्ट कर देता है और हमारा कम्युनिकेशन आसानी से हो पाता है। अब ये जो लो लेवल लैंग्वेज है, मिडिल लेवल लैंग्वेज में, हाई लेवल लैंग्वेज में बेसिकली क्या डिफरेंस है, इसको हम लोग देखते हैं। तो ये तीनों में आप डिफरेंस देखेंगे तो ये आपका फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज कहा जाता है। ये क्या है? First generation language, first generation language. ये आपका होता है सेकेंड जनरेशन लैंग्वेज और ये होता है आपका third generation language, third generation language. तो आप ये देख रहे हैं कि फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज आपका मशीन लैंग्वेज है, first generation language digital language या machine language low level language को कहते हैं। सेकंड जनरेशन में आपका मिडिल लेवल लैंग्वेज हो गया, थर्ड जनरेशन में आपका हाई लेवल लैंग्वेज हो गया। इसके अलावा हम लोग ये देखिए कि लो लेवल लैंग्वेज को समझना मशीन के लिए काफ़ी आसान है, हम लोग के लिए डिफ़िकल्ट है। इसको समझना दोनों के लिए डिफ़िकल्ट है और हम लोग के लिए कोड लिखना डिफ़िकल्ट है और कंप्यूटर को समझना डिफ़िकल्ट है। इसमें जो है ना हम लोग को लिखना, कोडिंग करना बहुत आसान है, लेकिन कंप्यूटर के लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। उसके लिए हम लोग जो है ना अलग अलग तरह के जो है ना सॉफ्टवेयर बनाए जो हाई लेवल को या मिडिल लेवल को लो लेवल में कन्वर्ट करेगा, हमारा कम्युनिकेशन पॉसिबल हो पाएगा। अब यहाँ पे मशीन जो है ना खुद ही जीरो वन को समझ लेता है, तो यहाँ पे किसी भी ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे कहेंगे नो ट्रांसलेटर, ट्रांसलेटर रिक्वायर्ड। यहाँ पे किसी भी ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं है। ट्रांसलेटर क्या है? तो एक तरह का प्रोग्राम है, कंप्यूटर प्रोग्राम है, सॉफ्टवेयर है, जो एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर देता है। तो यहाँ पे कोई ट्रांसलेटर की आवश्यकता नहीं है, किसी भी सॉफ्टवेयर की आवश्यकता नहीं है कन्वर्ट करने के लिए। यहाँ पे आपको चूँकि मिडिल लेवल लैंग्वेज को assembly language कहते हैं, इसीलिए यहाँ पे एक असेंबलर एक सॉफ्टवेयर होता है और इसके थ्रू हम लोग मिडिल लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में आसानी से कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे कोई ट्रांसलेटर रिक्वायर्ड नहीं है, यहाँ पे ट्रांसलेटर रिक्वायर्ड है। हाई लेवल लैंग्वेज को फिर लो लेवल में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास दो ट्रांसलेटर हैं, जिसमें पहला है आपका कंपाइलर और उसके बाद है आपका इंटरप्रेटर। इंटरप्रेटर तो ये सब जो है आपका ये सॉफ्टवेयर है जो हाई लेवल को लो लेवल में इजली कन्वर्ट कर देता है।
यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेंगे, which of the following language doesn't required translator. तो इसमें ऑलरेडी जीरो नहीं मिल रहा तो इसमें ज़रूरत नहीं है, इसमें असेंबलर एक ट्रांसलेटर होगा और यहाँ पे इंटरप्रेटर और कंपाइलर ट्रांसलेटर होगा। क्लियर है। अब बात करेंगे कि इसमें किस तरह का लैंग्वेज, तो यहाँ पे निमेनिक्स कोड यूज करते हैं, यहाँ पे जीरो वन का यूज करते हैं और यहाँ पे इंग्लिश अल्फ़ाबेट का यूज करते हैं। मिडिल लेवल लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज हम लोग इसको जो है ना यूज करते हैं सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए। प्रीवियस लेक्चर हम लोग सॉफ्टवेयर देख चुके हैं। सॉफ्टवेयर क्या होता है, तो सेट ऑफ प्रोग्राम होता है। प्रोग्राम क्या होता है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन क्या होता है, सेट ऑफ रूल्स। तो उसी रूल्स को सीखते हैं और हम लोग Programming Language सीख लेते हैं तो हम लोग सॉफ्टवेयर आसानी से डेवलप कर लेते हैं। हाई लेवल लैंग्वेज में जैसे हम लोग पढ़ते हैं C, C plus plus, Java, Visual Basic, Python, ये सब जो है ना आपका हाई लेवल लैंग्वेज में आता है और इसी का यूज करके हम लोग आसानी से किसी भी सॉफ्टवेयर को बना लेते हैं। वैसे लैंग्वेज जो है ना स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज भी होता है, मार्कअप लैंग्वेज भी होता है और Programming Language होता है। तो सिर्फ प्रोग्रामिंग ही लैंग्वेज है जिसका यूज करके हम लोग सॉफ्टवेयर डेवलप करते हैं। बाकी जो अदर लैंग्वेज हम जो बोले स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज या फिर मार्कअप लैंग्वेज, उसका यूज करके हम लोग सॉफ्टवेयर डेवलप नहीं करते हैं, उसका अलग पर्पस है। तो ये हो गया आपका Programming Language के रिगार्डिंग। अगर आप एप्लीकेशन पे वीडियो देख रहे हैं तो आपको नोट्स तो एप्लीकेशन में वीडियो के नीचे में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके नोट्स बना लेंगे। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आपको इसका नोट्स एप्लीकेशन से जा कर के डाउनलोड करना होगा।